स्वागत है आपका हमारे किचन में Neelam's लिटिल cookbook में। आज हम बनाएंगे स्पेशल गुड़। गुड़ जो गुड़ों की तो खान है ही, लेकिन हमने इसमें और भी कुछ डाला हुआ है जिससे हमें ये सर्दी से बचाएगा और हमारे अगर जोड़ों में भी दर्द है तो उससे भी हमें राहत मिलेगी। और गुड़ तो हम बार-बार खाते रहते हैं। गुड़ बनाने के लिए आधा कटोरी ग्रेटेड नारियल लिया है, दस छोटे-छोटे पीस काजू के, दस छोटे-छोटे बादाम के और दो चम्मच मेथी पाउडर और दो चम्मच सोंठ पाउडर लिया है और साधारण सा गुड़ तीन सौ ग्राम लिया है। अब गैस की तरफ आते हैं। फ्राई पैन गर्म हो चुका है, गुड़ मैंने डाल दिया है। धीरे धीरे इसे हम चलाएंगे और इसमें दो चम्मच मेथी पाउडर और दो चम्मच सोंठ पाउडर भी डाल देंगे। इसलिए यहाँ पर डाल देंगे हम क्योंकि हमने अलग से इसे भुना नहीं था और इसी के साथ वो हल्का हल्का रोस्ट हो जाएगा। और एक चम्मच देसी घी डाल देंगे और इसे हम तब तक चलाते रहेंगे जब तक इसका गुड़ पूरी तरह से पिघल नहीं जाता है। स्लो गैस पे इसे हम धीरे-धीरे इसी तरह से चलाते रहेंगे। सोंठ और मेथी पाउडर डालने से गुड़ का स्वाद बहुत अच्छा आता है और सर्दियों में ये सब चीज़ें खाने से हमारे शरीर को ताकत मिलती है और गर्म चीज़ें खाएंगे तो शरीर भी हमारा गर्म ही रहेगा। धीरे-धीरे ये गुड़ हमारा पिघलने लगा है और इसे हमें बराबर चलाते रहना है। अगर हम रोक देंगे तो ये नीचे से जल भी सकता है। आधा कटोरी नारियल हम इस समय अब डाल देंगे और छोटे-छोटे पीसेस जो हमने काजू और बादाम के करे थे वो भी डाल देंगे और अच्छे से इसे हम चलाएंगे। बस इस समय हमें गुड़ सारा पिघल चुका है, बस यहीं पे हमें गैस को बंद कर देना है। अब गैस बंद कर दी है मैंने, फिर भी थोड़ा सा चला लेते हैं ताकि नीचे लग ना जाए। पहले से ही एक प्लेट को ग्रीस करके रख लिया था। अब ये गुड़ बिल्कुल तैयार हो गया है, हम उस प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह से हम सभी गुड़ को इसमें पलट लेंगे। गुड़ को हमें ज़्यादा नहीं खौलाना है, इसे बस हल्का ही पकाना है, एक भी खौल नहीं देनी है। अगर ज़्यादा पकाएंगे, ओवर कुक करेंगे तो ये अच्छी नहीं बनेगी। गुड़ धीरे धीरे ठंडा होने के बाद अपने आप जम जाएगा। अब ये हमने गुड़ के सभी पीसेस कर दिए हैं। आप किसी भी तरह के पीस काट सकते हैं। गुड़ सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। आप भी इसी तरह से रेसिपी को ट्राई कीजिए और गुड़ को अपने डेली रूटीन में शामिल कीजिए और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइए कि आपको ये गुड़ की रेसिपी कैसी लगी। अब गुड़ खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है, खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट है।
इस तरह का गुड़ अगर होगा तो आप और आपके बच्चे बार बार मांग मांग के खाएँगे। आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी? अगर पसंद आई हो तो लाइक करें, share करें और चैनल को subscribe ज़रूर करें। bell icon दबाना ना भूलें ताकि हर वीडियो आप तक आसानी से पहुँचे। हमारी वीडियो शुरू से आखिरी तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।